प्रोग्राम इस तरह होएगा साढ़े आर्टों साढ़े नौ वजे लिखती है ते आसक पर ती जोगता ऐसे हाल वेच दास्तों बारां वजे पाशन पर ती जोगता एक तों दो खोजपतर बीबी सरिंदर का और जी खल जनल सचपाशा जी ने उने सूबा थापया है उन्हादा खोजपतर होएगा योग के योग विच नाम तारीश सहाय ते तरचना कार दो तों साढ़े ते नाम सिम्रन ते किर्तन पाइन तों साढ़े जथे हां दिया रिपो शाम नूं साड़े चार तों साड़े सात वजे पाशन पंधना साल तो हेथा चेड़ी साड़े साड़े साथे जूनियर गूर्प दी होएगी इस्टेर रिष्ब करना में osition ल loud gerण कैनAt अ कलए तर बुट बुटिक अनay परम पुझ सत्गुर जी सत्कार योग प्रधान जी विद्यक जथे दे मेंब्रो ते होर आयसर होते हो आप सबनू नमस्कार करदा हां पुझ सत्गुर जीत सिंग जी ने सानू एस सुनेरी अफसर बक्षया है कि असी तार्मक ते समाजत विश्यां बारे चंगी जानकारी प्राप्त कार सकिये मेरे पाशन दा विशे है नाम बिना जो पहरै खाए ऐस तुकनू वोस पष्ट करण वस्ते आओ असी अगली तुकवी पाल लईए जो कूकर जूठन मो पाए नाम बिना जो पहरे खाए जो कूकर जूठन मो पाए ऐ तुकां गुरु अरजन देव जी दियाहां पहरे शब्द तो पाव है कपड़े पाणा हार शिंगार करना ते अपने आपनों सोना सजोना दूसरा जो खाए शब्द है एस दा पाव वधियां पदार था तो है जबान दे स्वाद वस्ते कई तरह दे पोजन त्यार किते जन्दे हन पोजन उज्यादा स्वाद बनावन वस्ते कई तरह दे मेच मसालियां दी वर्तों किती जन्दी है गुरु अर्जन देव जी फिर्मोंदे हन जिनने मर्जी हार शिंगार कार लवो कई प्रकार दे पोजन छक लवो मन पसंदी या चीजां खा लवो पर जे त्वाडे मान दे अंदर नाम दा वासा नहीं ता ऐस सब कुछ अच्छे कपडे अच्छे पोजन उस दूसरी तुक दे समान हन जिमें कुते जुठन चट दे हन गंद विच मू मार दे हन ऐसे करके सानु चाइधा है कि असलि नाम सिम्रन करिये नाम सिम्रन तो पाव है अकाल पुरखनु हर वेले चेते रखना जिसने सारी संसार दे रचना किती है उस दे कार विच किसे गाल दी कमी नहीं जो उस दे नाम दा सिम्रन करदा है उस उपर अकाल पूरक दी किर्पा बणी रंदी है। पदार्था दे तेर लाग जान दे हन। ऐसे करके साड़े सत गुरुआ ने नाम सिम्रन उपर बहुत जोर दिता है। साड़े गुरुआं ते पगता ने हजारा शब्दा दी रचना किती है ते बार-बार सानु समझाया है कि नाम तो बिना साड़े सारे कामकार खाना पिना बिकार हन। नाम तो बिना साड़े सारे काम उससे तरह हन जिमें एक मिर्तक शरीर दा हार शिंगार करना। नाम तो बिना जिन्ने मर्जी रास को उगलेए सानू सुपने विच वी सुख नहीं मिल सकदा साड़ा शरीर सदा रोगा विच फस्या रेगा अच्छे अच्छे डॉक्ट्रां दि दवाईदा वी असर नहीं हुंदा नाम तो बिना जिन्ने मर्जी काम कर लवो कोई सिरे नहीं चड़दा सारे डुठे पाज उगर के बाहर आ जानगे अंत विच गुरुजी अपना फैसला दिन दे हन कि एह नाम उन्ना दे मान विच वजदा है जिन्ना उपर सद्गुरुआ दी किर्पा हुंदी है सद्गुरु परताब सिंग जी दियां टेपा सुनन तो पता लगदा है कि उन्ना ने अपने समय विच सब नाम तारियानों नाम सिम्रन वाले पास से लगाया वर्तमान सद्गुरु सद्गुरु जगजीत सिंग जी अपने हर परवचन विच चेता क्रौन देहन कि नाम सिम्रन तों बिना साड़ा जीवन बेकार है और असना तन हो जन्दी है जो प्रभु दे गुन गौंदी है सद्गुरु आदे बचना मुताबिक सनु हर रोज कट तो कट एक कंटा नाम सिम्रन करना चाहिदा है ऐस गालले सद्गुर्दी सनु बार बार सुचेत कर देहन जिमें सद्गुर्दी फर्मौन देहन कि नानक दुखिया सब संसार सो सुखिया जिस नाम अधार जिन्ना दे मन विच नाम वस जन्दा है और सद्गुर्दी फर्मौन देहन अंत विच मैं आप सब मेंबरा ये बेंती करदा हां कि यसी सब प्रण करिए कि यसी वद तो वद नाम सिम्रन करिए कोई पुल्चुक हो गई होवे ता आप पा सुखिमा मंग दहां सत श्रीयकार करजिंदर सेंजिर द्याना तो अर्जन देव जी दरा राचत सुख्मनी साहिब दी 21 मियास्टपदी विच्चो लिया गया है जो सेख अपड़े गुरु दे हुकम नू खिड़े मथे परवान कर लवे उच पद्वी दा हाक दर बान जानदा है गुरु दे हुकम मनन दा बाल उस अंदर ही जागदा है जिसने मान वीच सेवा दी पावना होवे अते सेवा दी पावना ताही बैदा हुंदी है जेकर असी अपने मानी चो हम्मेनु त्याके मान मंदर विच पिता प्रभु दा वास्था होवे एजेहे मनोख एस संसार वेता सोख दे हाकदर हुंदे ही हन पर लोग वेच भी रेक सोखुना दा सुआगत करदा है अते जेहे पोर्ष गुरु अर्जन देव जिदे एस फरमानू साच करव खाउंदे हन के ए लोग सुखिये पर लोग सहले नानक हार प्रभ आपे मेले सो गुरु दा हुकम मान के सो गुरु दा हुकम दा अदेश दा रूप होवे पर सेख वास्ते उस दी पालना सेवा पावना उनसार किती जाए तां ओ सेख एस तो को पर पूरा उत्तर सक्दा है साथगुर की सेवा सफल है जे को करे चेतलाए पूर जी एंड प्यारी साथ संगर जी साथ स्रिया काल गुर साथगुर का जो सिख अखाए All of us remarked that we are Sikh but many of us do not know that the word Sikh is derived from the word Shish that means a disciple or a student. One who follows the instructions of Guru is called Guru Sikh but there are so many attributes of Guru Sikh has written in Shri Granth Sahib Ji. Guru Nanak Dev Ji proclaimed that a person who never tells a lie and follows the instructions of Guru is called Guru Sikh but Guru Ramadhar Ji remarks as under गुर सतगुर का जो सिख अखाए सो पलके उठ हर नाम त्याए उदम करे पलके पर वाती इशनान करे अमरित सर नाव है उपदेश गुरु हर हर जप जप है सब किल्वी खपाप दोख ले जाव है अपदेश फिर चड़ा जिवस गुर्वानी गावर गुर्गोबिव सिंग जी और सो प्रोक्लेंब दाए सिख इस वेनरेबर तो में कि जपोख बिए के थे बसन अट्रू की लाव एपन सन्टु खुर्गोर्गोबिव सो टीवार जी जी अविज़ जब शी और स्ट व्हां है तू स्पेंट लाइफ एकोर्डिंग तू प्रीचिज ओफ गुरु जग्जी सिंग जी एंड बी अगुर्शिक एज गुर्बानी सेज पिसें जी जीवन नगर नाम बिना जो पहरे खाये नाम तो बिना जीव संसार वे चाके जिनने वीरा स्पोगदा है खाना पीना तेहं डाउना सब ओवे है जिवे कोई कुता एदर उदर बिखरी जूट वेच मुँ मारता है साहब सिरीकुर्णांक देव जीवी इस पक्ती प्रोड़ता करदे होई फरमान देहन बाबा होर खाना खुसी खवार जट खादे तन पीडिये मन में चले विकार साफ फरमान देहन के जड़ा अनपानी खान नाल मन वेच विकारां दे उत्पती हुंदी है अते विकार पैदा होनाल श्री रोगी रंदा है पर जए इस खाने नूँ यह सी प्रभुदे सिम्रण नल खाईये तां गुरु साहबा ने विए उसली उस्तती किती है तिनका खादा पैदा माया सब वित है हार हार नामती आये है एक छोटी डी गल सिरी सतगूर परताब संग जी विले संगता लंगर शकरिया संग ते संथकंदारा संग जी पंक्ता वेच दोड़े फिरन ते कैन साथ संग जी लाजमे नाल चेको एक सेख ने किया संती जी कड़ा प्रशाद दाला प्रशादा सब कोश्य है और लाजमा केड़ा संता ने किया स्वास वास नाम जपना ही असली लाजमा है नाम शबद कर्मन मेटन असे जनमा तो नजात दुआन वाला है अनन्त सुखान दा पंडार है अमरत या मिठा है मुक्ती दाता है ते कल्यान कारी है इससे लिए हिर्दे वेच वसांजों की एको एक को वस्त है पर हिर्दा असी पूरे दा पूरा संसादे चूठे रसा कस्ता नुस मरपत कर रह दे हाँ जे माल दोल सिलार सा स्वाद दी पोजरा दी कामना इस्ट्री दमो वजिया सवारी सुंदर मकान आराम दे सेज फुलेल दी खेट दिलवाने तेल फिर विचारा नाम समावे तकेस थां रस सुझना रस रूपा कामन रस परमल की वास रस कोडे रस सेजा मंदर रस मीठा रस मास एते रस स्रीर के कैकाट नाम नवास क्योंकि साड़ा ना रसां दालोब संतु श्टोन वेच ही ने जांदा ओस हन मड़ मड़े सोचक रूपी संसार वेच फेरे पुआई जांदे हन देदा देल एजित खपाहे जुगा जुगंतर खाई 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 देन चारदा लेंदा आते रात लंग जांदी है हर रोस मनुख दी उमर करदी रहनदी है और मनुख समिदा नहीं हर रोस उमर उपी चुहा काल रूपी रसीनों टोकर रहा है पुरानी कतावाल इशारा है जैसे विच मनुख जी उन्हों और रोपन गीता है कि इस कड़ी पिछले पैदा खादा हजम हो जांते पेड़ तालदा हुंदा है आते ठीकत ना बैठन वेच दिकत नहीं होंदी इस तो बिना पूरी नीद मालनें तो पिछो मन विचात हुंदा है काल दे मसले काफी कुछ पोल गई हुंदे हन अदे आज दे हली पैदा नहीं होई हुंदे हन ना आवा जाई दा छोर परम सतकार योग सासंगा जी अज सचे पाशा ने मेनूदे मेरे साथियानों एक सुनहरी मोका देता है कि यसी तेन अलगलग विश्यां दे अपने विचार पकट करिये मैं इसी मोके दा पूरा पूरा फैदा उठानदा हुया नाम बिना जो पहरे खाए विश्या दे आपने कुछ विचार पकट करन जा रहे है पूरी गुर्बानी नाम दी महिमा कर दी है इस दे रचनहार गुरु साहबाना दा यतन सी कि जदो भी मनुक नाम तो तुट जावे और फिर किसी ना किसी तरह नाम नाल अपनी लिव लालवे क्योंकि नाम एक एहोजी अलाकिक शक्ती है एक एहोजी डिवाइन पावर है जिस दे पौक हांडेच हर चीज रहन दी है गुरु साहबाना ने नाम तो बिना जीवन ना जीवन नहीं मन्या पर पता नहीं क्यों असी मन्यी बैठे है उस बलब दा की जीवन जिस विच बिजली नहीं उस फोल दा की जीवन जिस विच महक नहीं उस मशली दा की जीवन जो पानीश नहीं गुरु सैबान फर्मान देहन नाम बिना जो पहरे खाए जो कुकर जूठन में अपाए सुपते दुख दोनों ओदे हुकम विची हन इत्थो तक की जनम मरण विओदे हुकम विची है जमन मरणा हुकम है पाले आवे जाए जीवनों ग्यान दी लोड है क्योंकि जीवता परमात्मादा ही अंश है गुरु अमरदाज जी परमान देहन मन तु जोद सरूप है अपना मूल पच्छान ते सुख दी प्राप्ती ओसी नू हुन दी है जेडा बुद्धी दी सीमा तो पार जान दा है गलता हो में मारंदी है ते एस रस्ते दी सोजी गुरु तो ही हुन दी है ते जेका हुकम दी जे टलता नू समझना है ता गुरु दी शण विच जाना पवेगा तेरा हुकम अपार है कोई अंतन पाए जिस गुर पूरा पेट सी सो चल्ले रजाए पर तक गुरु नू पाके ही हुकम दी पचान हुन दी है ते जेका रसी आपने मानभीरती नू एस पासे लगाईए ता एस रस्ते दी सोजी आपने आपाजन दी है कि गुरु ते परमेस दो वक्रिया हस्तिया नहीं गुरु परमेसर एक है सम्मे रया समाए गुरु ही करता है गुरु ही करणहार है ते सिख्धा परमतरम है गुरु दे हुकम नू मनना ते और अमसार आपने आपनू टालना पाई गुरु दास जी फर्मान देहन मनन बेच सत्गुर के पास किस सेवके कारजरास ते बाणी विच निशकाम पावनानाल सेवकरण बारे आंदा है सेवा करत होए नेकामी ताको होत परापत स्वामी जदो पाई बाला जी ने गुरु अंगर देव जी नू पुछया कि सेवा ता मैं वी किती सी परवस्त आपनू परापत होई ता गुरु अंगर देव जी ने आख्या कि तुसी गुरु नानक देव जी नू के करके मन्या सी ता ओनाने आख्या कि पूरण संत करके ता गुरु अंगर देव जी ने आख्या कि ओनाने ता नू पूरण संत मना दीता है जटकी पाई लेडा जी ने उन्ना नू पूरण गुरु करके मने असी तो उन्ना ने उन्ना पूरण गुरु मना दीता बीस बिस वै गुर का मन माने सो सेवक परमेसर के गाज जासंगतू सचे पाशा ये दी किरपाना आज इते एक पाशे परतोकता हो रही है इस विच मेरा विशे है नाम बिना जो पहरे खाए जियो कूकर जूठन मह पाए संसार विच मेलुक जिनने भी पदार प्राप्त करंदे यतन करदा है उन्ना विचो सब तो उच्चा नाम नू मन्या गया है इसलिए गुरुवाक है नाम श्रोमनी सर्ब मैं पगत रहे लिवतार सोई नाम अमर गुर तुस दियो करतार श्रीगुरु नानक देव जी भी प्रभु कोलो नाम दी दात लेके ही आए सन ताही पाई जी लिख दे हन बाबा पहदा साच खंड नोनिद नाम गरीबी पाई अते श्रीगुरु जी ने इसे नाम दा वितरन संसार विचे कीता है क्योंकि संसार रोगी है ते नाम दारू है गुरु जी तो ऐसे नाम नू प्राप्त करके जपन वाले ही इस संसार विच नाम तारी के लाए तदे शिरी गुरु अर्जन देव जी लिख दियान मैं नाम तारी शरन तेरी प्रब्देयाल टेक मेरी नानक दीन आसवंत नाम सुवामी मनहें मन्त प्यारी सा संगत जी सारे गाच क्याक को तंसे तर्गुजे जी संगी ति दुनियावी रिष्ट उऋ आगी गुरु युगा तो चल्दा आरे आ रहा है ये सिपकिव शवंत वीचै शप्षी दा मतलब गुर्व नानक पार च्याँ ने फरमाया है शञ tidaya गुरुधी सिख्षी की सवार्ण करना गुरु जी दे अधिया अमल करना जेड़ा सिक्ख सातुग्रे देन प्रवाले जाये कर में दना हो याना दो वार गगा मांजना पांच वार मीटी ना रसमाजने प्रिश्णान करना पयान करना बानी पर नहीं सीज तोक साबने लगना गुडू सच्चे दा पजन अठे पायर करना प्राइटी पैन अपनी जाने नहीं प्राया तानसा तो कुछ अगी लिप सद्या है हक प्राया नान का उस सूर उस गाए जे कोई पजन पुछ के ना गुरूगा उस दा मुही दो ही जहानी काला हुगा होड मन्दा विका नहीं बोलना बोलक बोल सहां जाने सब्भवे हर वक्त दोउन लगोहना दारुमgest नहीं काना पीना गुरु अगुरु जब देना न पत्ता नहीं करना कोप रखना गुरु जाहर दम गुरु सिख्जी दे नितकरम कियाने इस बड़े वी शी सत्युरु सब्सक्राइब गुर्ण सत्गुर्ण काज्यों सिखा काई सो पलके उठेन नामते वैं उद्दम करें पलके वतीशनान करें अमरित सर्ना वैं उपदेश गुरु हाड़ार जब जापा सब के लिविक पाप दोक लाजाबा विच्छा दिवस गुरु बानी गावाए बेंदे अविदे नामते वैं जो साज गरास तैंड मेरा हाड़ार सो गृषिक गुरु मनपावाए तो पाई गुदायर फूमाया है कुरुबानी तिन गुरुषिका साथ संग चल जाए नित्त गुरुबानी नित्त गाय सनंदे ते गुरुषिक नू की नहीं कना चाहिए इस बाड़े भी पुरुबानी विच्वियों लिख्या है विन गुरु चरना पूजना सब कुड़ासवा खोड़ती संगत मीन्या दुख दंदी मित्य लून हरामी कुणा कार मर जना विगोगा है निंदा पली किसे की नहीं मन मुदकरन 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 काम प्रोद लोग चोड़ी है दीजया गंजले दुर्मत मद्य पीटे विखली पतगमली गुरुमिंतर हिनेस जो प्रानी गुरुमंतर नहीं चीत ताका पोले नखाय क है जी मतमार बजीशेश्चивет पाई मूदकर पत्तग्वाई सुमाया लहत प्यारी मुदकर सिख तकितते को उलटेक मल्मत प्री पंजल भणEd पानी टोणा पेंदा कर जाड़तों प्रती. पणाम जुपना पेंदा अग्य कैनर डेटस पनसलों तो केज़़ायों निम सांग निकूल pharmacy सादा खिंडेछ४ट। बंद बंदध कटें पामें पं ती उतरangel चाहंद नीदा चोंग पामें सीः उतार जिल रच तरपामें तोफां गेराइब सिखी नाल पयार सानों सिखी नाल डिगगा चोग बाल मार जंगाप्तार्थान मन विच्छों नहीं साडहे ख्याल जा अपना तुलाला पामे खलड़ी उतार, सिक्षी नाल प्यार सनु, सिक्षी साधी जिन्द, सिक्षी साधी जान, सिक्षी साधी नैन, सिक्षी ही प्रान, सिक्षी तो जाईए सदा कुर्बान, सिक्षी तो सदा असी बलहार, सिक्षी नाल प्यार सनु, सिक्षी नाल प्यार सो आओ अजिसी सद्ग जियों दीशिंग जटना अर्ज करिये गरी उन्वार्स अपना यह बनाई रखा शाथ सरी ना अते लेता करनवाला रूप रांग ते रास्तो परे जोनिया तो रहे थे उसनों जानन दा अते नुभफ करन दा इको ही तरीक का है नाम जो की सिरफ मनुख जीवन वेची प्रापत कार सकीदा है इस करके मनुख जीवन नों सब जोने अदा सर्ताश क्या गया है पर जब मनुख नाम तो खली है तो गुर्बाणी वेची ओंदा है बिर्था नाम बिना तन अंध मुख आवत ताके दुर्गंध कनक दे दाने दे बिना खली नाड ही ह मनुख दे खांदे काम नहीं ओंदी ऐस तरह नाम तो बिना मुख सुनना है पाव की खली है कन बिना जैसे थोथर तुखा नाम भी हुन सुनने से मुखा खाणा ते पहनना मनुख जरूरी लोड़ा हान पेड़ जगनी शांद करने ते तन नों टकना जरूरी है पर जड़ा फर्माओं देहान गोबिंध हम ऐसे अपरादी जिन प्रभ जी ओपिंड था दिया जिसकी पाव पगतनी साधी नाम कर्मानुमे तन वाला जन्मा तो नजाद दुवान वाला अनन्द सुक्दा पंडार है मुक्तिदा दाता है अम्रिज जहा मिठा है कल्यान कारी है हिर्दे हिर्दे विच वसाण वाली अमुल वस्तु है पर साधा हिर्दा तक पूरे दा पूरा संसाल चुठे रसा कसन इसमर्पित है जिमें माल दौला दिलाल सा स्वाधी पोजंदी कामना इस्तनिया ते परिवार दा मो सेज सुगंदिया मकान सवारियां फिर नाम समावे तक कि थ रस सोयना रस रूपा कामन रस परमल्की वास रस कोड़े रस सेजा मंदर रस मीठा रस मास एत्ते रस सरीर के काट नाम निवास लालिस दा बद्दजी खाच अखाच पक अपक सब कुछ पेड़ी पेंट का रहा है पड़ी राग विच स्री गुरु रामदास जी दी रचना पन्ना तिन्सो पंजतें अंकित है इस तोक दा सार अंच है कि जो गुरु का सेख कमंदा है उसने नित करम की हन उसने गुन की हन उसने रहनी बैनी कैनी सैनी इस प्रकार थी होनी चाहि दी है जिम्हें के पाई गुर्दाश जी अपनीfig औरों विच सिर्णक्र jeżeli स्र नह दा गुर के बचन उचार के तर्म साल की सुर्थ करंदा शास संगत वेच बैठ के गुर्बानी दी प्रीथ सुनन्दा शनका मनों मिटाय के गुर्षिखांदी सेव करंदा साथ संगत जी दसं पाच्छा दे समे एक पाईक नईया जी होय हन जो के युद्ध समय सबना नू जाल्च कौन दे सन ते इस तोक दी पूर्ती कर दे सन के ना को बैरी ना है बेगाना आते आपना पला सब का हुँ मंगड़ा पला चितवत चितवत मर्या सासंग जी ओना दी अवस्ता एहो जी सी सबना नू जाल्च कौन दे सन ते जाल्चा के दुश्मन भी योद कर नू तियार हो जान दे सन सो एक वार कोई सिख्धा ने गुरु गोविन सिंग जी पास अर्ज कीती के गृवन वाज असी ता दुश्मना नू फटड कर दे हाँ उना नू मार दे हाँ ते पाई गोवन जाल्च काकन के फिर लड़न योग तीयार काैं देहां ते दिभी आने कारना जाए योग नहीं है ते गृवर्अड गोवन सेकली जी पाई इन अपने पास बलाया ते कहन लगे के पाई जी तुश्मना नू जाल्च कम देडकरू तब पाई जी कहन लगे ग्रीव नो आज मैंनू ता उन्ना विच्छों में आप जी ता ही रूप दिसदा है ता गुरू जी बहुत खोश होए ते पाईक नाया जी नू गलवकडी वेच लेया के जफी वेच पाके क्या के पाईक नाया जी अग्ये था तुसी दुश्मना नू सिर्फ जाली शिकंदे साओ पार होणों ना दे जखमा ते मरम पटी भी करया करो ते गुरू जी ने अपने कोलों एक मरम दी डबी ओना नू दिती ते खुशियां दिती यां सासंगत जी गुर्षिखी दुनिया जे समना पदार था नालो वड़ी ते अनमोल वस्तु है परने बौणिया उखी है जिम्हें के पाई गुर्दाह जी फरमाओ दे हन वालो निकी आखिया खंडा तारह सुनिया तिकी आखने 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 सकीया लेख लेखना जाय लिखी गुर्मक पंतव खानिया अपड सकेना इकत विखी सेल अलूनी चटनी तोलना लख अमयो रस इखी गुर्मक सुकफाल पाया पाय पगत वहली जो भिरिखी सास अंगत जी गुर्मक नाम दान इसनान सास अंगत जी महापार्ट दे योध वेच जदो करन् फटड होया पहा सी जो के संसार दा मन्य होया दानी सी जसको लों कदे भी कोई स्वाली खाली नहीं सी गया जादो फटड होया प्यासी ता पगवान ने उस दी प्रिख्या लैंड दी सोची ते पगवान ब्रामन दा रूप ता अरन कार के करन दे कोल आए पठे पराने कपडे पाके नंगे पैरी बहुत ही गरीब दशा दे वे जा ते आके करन दू केन लगे थे करन तुसी ही गरीबान दे वाली था ज्व एस वेले तुसी यह संसार नू छटके जा रहे हो ता साटाव वाली काउन है मैं ता ऐस वेले एक बहुत वड़ी आस रहा के आप जी को लो एक मांग मंगना आया सा ते अर्ज ए है के मेरी जवान कुड़ी है ते ओ क्वारी बैठी है उसनू व्योणा है मेरे कोल पैसे नहीं है मैं बहुत चिंता वे चहां ते गों करन कैन लगा के ऐस वेले मैं तो अनू की दे सकदा हा ता पगवान रूपी ब्रामन कैन लगे के ये करन तो आडे मुख वेच सोने दा दंद है जे तुसी ओ मैंनो देदा हो ता मेरी लोड़ पूरी हो सकदी है ता करन कैन लगे कि मैं अपना दंद किमें दे सकता है तुसी आप ही निकाल लगो ता पगवान रुपी ब्रामन कहें लगे एक कोई दान नहीं है कि मैं आप जी दे मुख वी चो दंद करणा ते फिर करन ने क्या फिर तुसी एक पथर मेरे मुझे कोल कार देगो मैं उस दे अपना मुख जोर नाल मारांगा ते मेरा दंद बार निकल जावेगा ते तो आड़ी लोड पूरी हो जावेगी ते पगवान रुपी ब्रामन ने एक पथर करन दे मुख दे कोल कार देता करन जदो आपना मुख उस दे जोर नाल मारां लगा ते पगवान ने साक्षा दर्शन दे के अपने दोवें हस्त करन दे मुख दे थले राख देते ते कैन लगे ये करन मंग जो मंग डाईं असी ते ते खोश हाँ क्योंके तेरी आखरी तमना भी दान दें दी रही तो ये सोज़ना है के तेरे करों कोई खाली न जावे ता करन कैन लगा हे पगवान जे तुसी मिरते तुठे हो ता मेरी एही आखरी इच्छा है मेरी एही तमना है के जो मरंतोबाद मेनों हाथ लौन ओवी दानी होन जो मेरी अर्थी चुकन ओवी दानी होन जो मेरे पिछे ओन ओवी दानी होन सासंग जी पाई गुर्दास जी वी अस दी प्रोडता करदे होई दस्देहन के पिछली राती जागना नामदान इशनांद रडाए मिठा बोलन निव चलन हत्थाओ देकाय पला मनाए थोड़ा सवना खावना थोड़ा बोलन गुर्मत पाए काल खाए सुकरित करए वड़ा होई ना आप गनाए फ्रीज जी वी फ्रमाउन देहन मत होंदी होई एयाना तान होदे होई निताना और होंदे आप बंडाए को ऐसा पक्त सदाए सासंगजी गुरु अरजन देव जी दे समय एक सेख ने गृवन आज जी नो पुछया के हे गृवन आज जो के समय वेच कोई जेहा सेख भी है जो आप जी दा हुकम बनदा है जो आप जी दे पाने वेच चलता है और जिस दे अंदर नाम है ता गुरु से फर्माओन लगे के ओ सिखा जे तुँए जेह सिख दे दर्शन करना चावना है ता लहौर चला जा उथे पाई लद्दा जी दा कार पुछ लवी तो आप जो कहीं के गुरु जी ने हुकम कीता है जो के गुरु दे हुकम वेच अपना जीवन बतीद कार रे सान जीवें के गुरुबाणी वेच आउंदा है जो सुख प्राव गोवेंद की सेवा सो सुख राजना लईया है तो आते यथा राजना चाहो मुगत ना चाहो मन प्रीत चरन को मलारे तो जदो शंकावादी सेख पाई लद्दा जी को पहुंच दा है तो पाई लद्दा जी नो कहिंदा है ते स्रोवर दी उग्राई देन वासे आप जी नू पांचसोर पई देन दा हुकम होया है तप आई लद्दा जी अइने खोश होये ते कैन लगे मेरे वड़े पाग जो मैं नू गुरु ने याद की था वड़े पाग मेरे जो गुरु का सिख मेरे कारा आया ते कैन लगे दस सिखा मैं तेरी की सेवा करा ता शंकावादी सिख ओना दे बचन सुनके बहुत हराण होया ते कैन लगा ओना दी करा कारदी दशा देखके भी बहुत हराण होया जिवें के बाणी वेच भी अंदा है नाम तान जिस जन पले जिस नाम रिदा सोई वाड राजा तां की वेख देहन एक हफते तो बार तोड़ वाज रहा सी तो ओड़ वाला के रहा सी के जो मस्कीनी गहल वाण लड़ेगा उसनु एक घार पया नाम ते जो टठ़ेगा उसनु पाइंस नाम लखवा है नाम पाइलाज जी निय पुछम पच्छदा है के पाइलाज जी नाल एई लोक डर देता, तुस्य मेरे नाल क्यों लड़ना ये हो, तरभाई लद्दा जी कहां लगए, के मेरे गुरुदा हुकम हाया है, के स्रोवरदी उग्राई वास्टे 500 पर देने हैं, इसकार के मैं लड़न लगा है, तरह मस्कीनिया कहां, ये गुरुदा हुकम है, फि तो गुरु अर्जन देव जी ने पुछ आ मस्कीनिय पहलवान नू के तु इन्हा बड़ा पहलवान है तु पाइलद दा जी नू टाया क्यों नहीं तो मस्कीनिया कैन लगा है सचे पाशा जी एदे पिछे ता आप जी दा हात सी एदे अंदर आप जी दा नाम सी मैं इसनू किमेटा सकदा सा मैं आता नगुरा हां ता गुरु जी बहुत खोश होए तो उसनू नाम दी दात बख्षी अपने चरनी लाया तो गुरु जी ने किय है मस्कीनिया रेंदी दुनिया तक लोग तेनों यार करेंगे ते क्या सुखी वसे मस्कीनिया आप निवार से ले सो सास अंक जी सानूवी गुरु जी संग जी चरना वेच एजही ए अर्ज करनी चाहिए है कि सानूवी ओना सिखावर का जीवन मत ते पावना बक्षन सास्र परमात्मा ने सानूव नुक्ष देटी ए चुरासी लक जुना पोगंतवाद जी इस मुखा देवी चांदा है असी इस देवी चाके उस पीता परमात्मा नू जूड़ जोने हैं एक इसे पूरन गुरु या पूरन साथ तो ही प्रापत हो सकदा है एक पूरन गुरु या मारा दर्शक के लांदेहन हर नाम दिया गुर परकारी सद्गु राम सिंग्जी दे हुगम नामियां विच लिख्या है ना पजन पुछके करना जड़ा पजन पुछके ना करूगा उस दमूजु नान वियाम ते स्वच्तादा बड़ा मत्तवे औस सित्रा मां दी पवित् का जो सिख खाए सो पलके उठर नाम त्यावै उद्दम करे पलके परबाती इसनान करे अम्रसर नावै उपदेश गुरु हर हर जप जापै सब किल्विक पाप दोख ले जावै फिर चड़े दिवस गुर्बानी गावै बेंद्यां उठद्यां हर नाम त्यावै जो सास गि इसनान दी महांता माग दे मिनेवी दर्शाई है माग मजन संग साथुमा तूरी कारिक साथ संग जी एक वारी बड़े प्यारनार रसना प्रितरकार गज के आखो तांसिर सत्ग जी संग जी साथ संग जी जदों तो एह दुनिया वजूद भी चाही है ओदों तो ही होरा रि सिख दी एक अटुट सांज एक नवेकला रिस्ता बने आ रहा है ए रिस्ते ना दे कसवट्टी मनने यांदे हन हर जुग दे हर तरम दी इस कसवट्टी दे मुनुख जाती अधे जमात्दी कर्मा बारे कई प्रकार दे निनने ले जान दे रहा है तर्मुन सार दर्शल इन इननने जाना रिस्त्यान नाथ नहीं मनुखी सुमाई न इक म्रिदा बंद न चीव्ट्र रहा है तर्मुन सार जो सिख गुरू दे हुकमा दे चलके उसनु मन के उज दे पाने विच विचर दे हनो और गुर्षिक गुर्मुख देवीदे ते संट मात्मा कैसे तकार ढूंदी है। गूर्बान गवाइय कुर्पार्म है है। गुर्पार्म कश्मकाशा पर्मॵन है, कुर्वन है, गुर्पार्म है। इसलिए तर गुर्फिक दा जूना आम लोकान वख्रा होंदे़। लिट लिट नहीं हो गुर्मत अनकर विच लिट बुकुण हो जांदा है। दिन्यावी बोलियां तडेयां तोलियां उसनों प्रभाविच नहीं कर दिया है। उस्ता हिर्दा गुरु चर्ला विच कलोल करना लगदा है। संतां दी तूडी नाले सनार कर साची दी माला फ़र। राम नाम नसना दे राक संजम दा कासा फ़र। सितल दादा आसम जा ते निर्बक्टा दी चादर उर। आप प्रेंपक्त विच्च मगन हो जाना लीन हो जाना है। चंदर न लगदा है। गुरु दीपक दी जोती एक होड़ दीपक जला देंदी है। नाम दी वर्खा हों मेरुपी जवालान उसांत कर देंदी है। काका गुरुविंदर सेंग जी सरसा नाम बिना जो पहरे खाए। जाज सबान चातरवास ते आई हुए गुरु प्यारी साहस संगर जी ओ आज हो रहे। आई हो रहे। नाम तौई वी देख जथे वेच उसमेलन देवेच मेरे बोलन दावीच्थ। आपिडिए कर दखिए कटी हो नप जो तो बाव है है। तो पिंदे साथ सि में यदुना उठी इश आंदा है। ओपनी कर्षी जबंदो मैं किसे अखिगै तॉकल मैंना सुय धार्षा जड़ा अंसान सत्गुर्दा नाम नी जपदा उनू सूर्टे कुते दा जनम दिता है अगे केंदे हन नाम बिना कमला संसाथ सत्गुर्दे ना तो बगैर ए संसाथ जड़ा कमला है जन जापा सोधी तेदा पेदना जाने मान से देदा जिना ने इननु जापलिया है उनना दी आई चलाई मुक गी है उनना दा पड़ा हो गया है जिना ने साथ को इननु याद कीता है उसन साथ तो मुक तो हो गई हन तो नम बेना जो पहरा काव है, जड़ा हंकारी अनसान हुंदा है, उसनु नम था चेते हैं नहीं होंदा, एक वारती गाल हुंदी। एक वारती गाल है कि कवीद साब जी मना सी कांशी देवच एक अक नदी नंग दी है। वो तो तो दी एक कांशीदा सेठा आ गया, तो कभीद साब नो बेड़ी वाले नो आखिया के सानू पार नगा, बेड़ी देवेचे सवे कभीद साब जी बैठ गये, तो उनने नो कहाने लगे, के तुई इते बैजा, उनने के अंकारी सी, उसने किया, के मैं बेड़ी वेच नहीं बैठ सकता, उनने क्या क्यों नहीं बैठ सकता, एदेवेच जुलाया बैठा है, क्योंकि जुलाया बैठा है, मैं इनना वड़ा कांशीदा सेठा, उनने अंकार बोल पया, वो कहान लगा, मेरे मुकावले सपत करे, मेरी हनी है, परम पुझ्य सत्गुर जी, फिजिक इकत्र होके, तार्मक पते समाजिक विश्या ते विचार कर सकिये, मेरे आज दे लेक दा विश्या है, गुर सत्गुर का जो सिख अकाए, आओ, एस तोकनू कुछ होर सपस्ट करनवास्ते, एस तो अगली तोकवी पाड़ लेए, जो इस तरह है, सो पलके उठर नाम गुरु ते शिश्य दी परंपरा, श्री गुरु नानक देव दे काल तो चली आ रही है, जो आसता कायम है, कया भी गया है, गुरु बिना गत नहीं, एस सेले ता सिख सत्गुरु दे हर उपदेश नू औस अकाल प्रक्दी मर्ची समझ के मन्दे आ रहे हैं, सत्गुरु द अमरित वेले उठके ओधा नाम त्यान दा है, गुरु बाणी परदा है, ते उस तो बाद तरमसला दा रुख करदा है, ते ओ तरमसला विच प्रेमनाल बैठके गुरु बाणी दा यश्गान करदा है, ये गुरु नानक देव जी महाराज फरमान देहन, कि सत्गुरु दा सीखोंदा दावा जो मनु करदा है, ओ हर रोज अमरित वेले उठके हरीदा नाम त्यान दा है, ते ओ पहला उठके शारीरी किस नान करदा है, ते फिर नाम अमरित सोवर विच रुखानी इश्णान करदा है, दीन चड़नते हो गुरु बाणी गान दा है, ते गुरु हरीदे नाम त्यान दा है, ते उठ दिया मेरी मेरे घरी आपने मान विच interpretington घेड़ा गुरु तम Cindy गुरु थे सारी ही आल रिकिव्दाता है सही अर्था वेच गुरु ने उन्नु ही उपदे सुनाया है इस से लईता श्री गुरु नानक देव उस गुर सिखते चरना दी तूडी मांग दे हन जिड़ा आप नाम जपदा है ते होरा नू नाम जपवांदा है गुरु दा सच्चा सिख अपने मांदे अंदर क्रोध, लोब, मुह, आजविकारा नू दाकन नहीं होंदेंदा ओ केवल हरी नाम ते खरीदे गुनादा ही खरीददार हुंदा है ओ हरी तो इलावा किसे होर नू अपने मांवेच था नहीं देंदा सिख दा दुज़्यना पुरोसा है, जिसनों अपने साथगूर दे ऊपर पूरण विश्वास है, ओही चीख हो सकता है गुर्बानी भी कैंदी है, साथगूर सिख की करे प्रतिपार, साथगूर सिख को नाम तान देही इस तो पाव है कि सत्गुर ते उपर प्रोसा रखन वाले सिख दिवी सत्गुर पूरी प्रति पालना कर दे हन ते उन्नु नाम रूपी तन बख्ष दे हन बहुत तर साल दी उमर विच सेवा दी करडी कालना काल के जो प्राप्ती होई ओ सिखी लईक रशन मना रहा है पर अज कल्यूग दे इस प्यानक समय विच राजनीती ने एक हुजा गलबा पा दिता है कि सिख सत्गुर नुपल के कुराहे पै गए हन आज दे सिख हम में दे फेर विच फास के गुरु जी दी रहमता नू पूल दे जा रहे हन आज दे सिख सिख छी दी मर्यादा तो दूर हुं दे जा रहे हन गुरु बानी भी कहन दी है जहां तहां का छके प्रसाद सिख नहीं मेरा आज जगात तहही ता सत्गुर परताफ सेंग जी फर्मान दे सन कि जिन नचेर सिख एनी समझदा क्यों सिख है साथगुर्दा सच्चा सिख उस मालक दे किसी भी हुकम वलो मुह नहीं मोड़दा ओ अधी हर रजा वेच खुश रहनदा है साथगुर्दा सेख खुशी और गमी दोना तो उपर रहनदा है और साहीब दे हर रुकम नू खिड़े मत्ये नाल परवान करदा है जदो सिख दा काम सवर जानदा है ता ओ यही कहनदा है यह मेरे साथगुर्दी किर्पा है उनना दी ही बरकत है मेरा इसवेच कुछ नहीं और सारा सेरा अपने गुरुदे मत्ये ते बंदेंदा है जिस तरह फला नल परे होई द्रख दी टैनिया चोक जानदी है उससी तरह ही साथगुरुदा सच्चा सिख भी मान और वडियाई तो दूर रहनदा है ताहीं ता कैन देहन साथगुर्दे सिख दी मत्ये मत्ये ते मान निमा हुनदा है पर अज सानु अपने अंदर चाती मारनी चाही दी है यसी किते खलोते होई हैं यसी यह खुझे सिख हां के नहीं आओ अज जासी सारे मिलके बक्षिश मंगिये साथगुरुदा अकाल पूरक समझन दी ताकि असी भी सिख दी मर्यादा दे उत्ते चलके एक पूरन सिख हों अंदा मान हसल कर सकिए अंत्वेच मैं पस एक तोक नू कहनदा होया अपनी वानी नू विश्राम दवांगा रहनी रहे सोई सिख मेरा ओ साहीब मैं उसका चेरा इस तुक तो पाव है कि साथकुर भी उस गुरसेख नू अपना साहीब ते अपनी अपनू सा चिल्ला बना ल काका अजीद सेंग जी शिरी पैनी साब गूर साथगुर का जो सिक्का खाए जगजीद सेंग जी ने मान वाक्षिया है कि है समेलन वेचा कठे हो के एक दूजे नाल वचारा अदान परदान कर सकते हैं यह वचार जो के गौर सिखी वारे हैं इना मेरा अज़ता विशा है जो सेखा खावे इस दाप आव इस विच इस तोक विच गुरु रामदास जी ने गुरु गुर्षिक अटे गुरु दे विचका आर जो सवांद है उना वरे वर्नन कीता है ओ एक गुर्षिक दे गोन अटे गुरु दे आपने फिर सेख दे प्रती जो फार्ज हुंदे हन जो गुर्षिक हंदा है वापने गुरु होखम ब्लकुल माने अतः है अपने गुरु को कम दे अनुसार चाल जादा है एए जो गुरु ह Sowन भी अपने गुर्षिक दे पूरीता आ लव सायत करा वा श्पाचत है उस हुनों मान हर त्रहां दी शोक शांती प्रापत होंदी ह सेवक काव सेवा बाने आई हुकम बूज परम पाद पाई जो सेख साथगुर्दा हुकम बूज लेंदे हन फिर उनना ते अकाल पुर्ख दिकिर्पा हो जान दी हा हुकम बूजन तो पाव है साथगुर्दी रुजा विच रैना उस दे पाने नू चंगा करके मननना अते दुख सोख नू समकर जानना जेना दा दुख सोख नू समकर करके जानना आल मनुख दी हमें खत्म हो जान्दी है अते जेना मनुख दे अंदर हमें खत्म हो जान्दी है उना दे अंदर देवी गुन पैदा होंदे है उसाब विच परमातमा दे रूपनु वेखदिहन अते उननु इस गाल दी सोजी आजान दी हा कि एसारा प्रणाहमान दे उस परमातमा दे हुकम विच चालदा है हुकमें अंदर साब को बाहर हुकमना कोई नानक हुकमें जेबुजा ताहूं मैं कहना कोई उपस्तित ग्यानवान साथ संगजी तो अड़े सन्मुक बोलना सुरज नो दिवा दिखान वाली गाल हुएगी पर फिर भी मैं संताने दस्थे हुए विशे ते तो अड़े ना अपने विचार सांजे करना चालना हा एक शक्ती है जिनने दुनिया बनाई कुद्रत बनाई जिदी इच्छा बगार पत्ता भी नहीं हिल साथा मैं आप तो अड़े विच उदी इच्छा नाली खड़ा हां उन्नु रभ खुदा पगवान हरी आदीदा रूप दिता गया है ऐस दुनिया ते अनेको पीर पेगंबर आया हां तो अनानेवी ऐस शक्तिनु मन्या है तो ऐस दी अराद नाकर अंदा रस्ता अपने अपने विचारना लद्चा है जो अपने सद्गुर्दे के होई रस्ते दे चलके ऐना शक्तिन दा निस्वार्थ सिम्रन कर दे हां ओही सद्गुर्दे सच्चे सिख अन मेरे विचार्च ओ सद्गुर्दे सिख नहीं जो नाम ता जब दे हन पर लालत चाके या दिखावे लई तो ओ इस सद्गुर्दे सिख नहीं जो किसी दुख दे वक्त मजबूरी चरादा सिम्रन कर दे हन जैसा कि एरहीम ने क्या है दुख में सिम्रंद सब करें, सुख में करें न कोई, जो सुख में सिम्रंद करें ता दुख काहे को हुए ऐस कथन दा ए मदलन नहीं, कि जे असी नाम जपिये, ता साड़े जीवन दे सारे दुख दूर पा जानगे पर सचता ए है, नाम जपनवाला मनुक गुर्षी खी दा जीवन जीनदा है, ते सदा गुरु दे हुकम चरनदा है इस दी शर्ण में चाहे है